हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
सारे वर्करों को day by day one one करके यहाँ से लेफ्ट किया जा रहा है। अब बताओ इस कंपनी में हम कैसे अपनी रेपुटेशन बनाए जिससे हमारे और हमारे परिवार के फैमिली का।
टेक्निकल बंदे हैं साहब, अंदर फर्जी डिग्री वाले इन्होंने ले रखे हैं बीस बीस हज़ार तनख्वाह में, और हम मात्र छियानवे सौ, पचानवे सौ, चौरानवे सौ, मात्र दस हज़ार दो सौ में काम कर रहे हैं साहब।
अगर आप किसी Private company में काम कर रहे हों और आपको बिना किसी गलती के कंपनी से बाहर कर दिया जाता है तो आपके दिल पर क्या बीतेगी। ऐसा ही कुछ बावल में Snow India private limited company के वर्करों के साथ हुआ। कंपनी के वर्करों ने State News Haryana के पत्रकार को अपनी व्यथा बताते हुए क्या कहा, आइए दिखाते हैं आपको ये रिपोर्ट।
नमस्कार, State News Haryana में आपका स्वागत है। मैं हूं अमित अमन। आज हम मौजूद हैं बावल में स्नो इंडिया जो कंपनी है, यहां हम मौजूद हैं। तीन सौ बत्तीस नंबर प्लॉट है सेक्टर तीन में। यहां जो ये लोग आपको खड़े दिखाई दे रहे हैं, इनकी मांग है कि इनको हटाया जा रहा है, इनको दोबारा से बहाल किया जाए। इनको हटाया जा रहा है बिना किसी रीज़न के बताए हुए। इतने लोग आपके सामने खड़े हैं, ये इनको आप देख सकते हैं कि इनका कहना है कि इनको बिना किसी रीज़न के बताए हटाया जा रहा है। हम इन लोगों से बात करने की कोशिश करेंगे। सर, आप में से हमें आप बताइए कि आप लोगों को क्यों हटाया जा रहा है, किसी ने कुछ बताया आपको?
नहीं बताया, कोई कोई रीज़न नहीं बताया। जैसे ही ड्यूटी करके घर से जाते हैं तो फ़ोन आता है कि कल से आप मत आना। ये कौन सा रीज़न है?
जी सर, आप बताइए।
गेट बंद हमारा ऐसे ही हो जाता है बिना इन्फॉर्मेशन के, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होती। दो साल हो गई बंदे, तीन साल हो गई, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। यहाँ पे आते हैं, बोलते हैं कि आपका गेट बंद है, ऐसे ही लौट जाते हैं बंदे। इस वजह से हम अपने हक के लिए लड़ रहे हैं।
सर, कितने साल हो गए आपको यहाँ काम करते?
मेरे को सर तीन साल हो गए और हमारी कुछ मांग नहीं है। हमारे बस यही कि कोई लिखित में रोजगार मिल जाए हमें, कोई निकाले नहीं, बस कुछ नहीं हमें, ना कोई हम स्ट्राइक कर रहे ना कोई यूनियन, हमारे वैसे कोई लिखित में दे दे, मैं तुम्हें आगे से कभी नहीं निकाला जाएगा।
जी सर, आप बताइए।
सर गेट बंद कर रहे, बस यही हमारा मकसद है।
गेट बंद कर देते हैं, आप लोगों को अंदर घुसने नहीं देते, यही आप लोग कह रहे हैं ना? जी सर, बताइए।
तीन तीन साल हो गए।
यही बात है सर, गेट पर मेरा तो सर डेढ़ साल हो गया।
कितना टाइम हो गया आपको काम करते हैं? अच्छा, डेढ़ साल हो गया। कोई डेढ़ साल से यहाँ काम कर रहा है, कोई पाँच साल से, कोई तीन साल से, लेकिन इन सभी को बिना बताए, बिना कोई रीज़न दिए कंपनी से निकाला जा रहा है। और ये सभी लोग, जितने भी लोग आप देख पा रहे हैं, सारे लोग खड़े हैं और इनको अपनी जो भी आपकी ये मांगे, सर ये मांग बताएं जो आपने यहाँ पे जो शर्तें हक की लिखी हुई ये क्या है?
ये सर है किसी भी जितने वर्कर है किसी को नहीं निकाला जाए, ना किसी की रिज्वाइनिंग की जाए। दूसरा, जिस जिस भी ऑपरेटर को या वर्कर को एक साल से ऊपर हो गया उनको अपॉइंटमेंट लेटर दिया जाए कि ये बंदा इस कंपनी में काम कर रहा है, ना उसका कोई सबूत है, ना कोई I card है, कुछ भी नहीं है। कोरे कागज पे एंट्री हो जाती है, इन और आउट की हो जाती है, कोई लेना देना नहीं है। और तीन साल से एक रुपये बता नहीं, हमारा जो बेसिक था उसका घटा के एच आर ए से जोड़ दिया उसमें।
तीसरा
हाँ,
तो ये तीसरी शर्त जो लिखी हुई है क्या है सर?
ये तीसरी शर्त है जो तीन साल से एक रुपये भी हमारा वेतन बढ़ा नहीं है। जो हमारा जो सरकार ने तीन सौ रुपये जो बढ़ाए थे बेसिक में, वो हमारा एच आर में से घटा के वो बेसिक में कर दिया। हर हर साल इंक्रीमेंट होना चाहिए।
जी सर बताइए, क्या चाहते हैं आप?
वही है कि सर हम लोग का दस परसेंट बढ़ना चाहिए, सब गेट किसी बंदे का बंद ना हो, सब बंदे को एक समान सब चीज़ मिलना चाहिए सर, किसी को कोई अथी ना हो, दिक्कत ना हो किसी बंदे को।
रूम किराया।
जी सर बताइए।
कंपनी है जो सभी को हेल्पर रेट रख रही है, हेल्पर दे रहा है। I T I उनको I T I basic नहीं मिल रहा, जो डिप्लोमा उनको वो नहीं मिल रहा। सभी को जो ग्रेड हरियाणा जो दे रही है हेल्पर रेट का वो दे रही है। जो बेसिक बढ़ाते हो हमारा एच आर रहता है, एच आर एस बढ़ा के उसको बेसिक बढ़ा देते हैं, एच आर कम कर देते हैं। जैसे तैसे तीन साल से वर्क कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, किसी कुछ नहीं हुआ, बगैर रीजन बता गेट बंद कर देते हैं और तीन महीने ना कोई पे स्लिप दे रहे ना कुछ और दे रहे हैं।
अगर इसके बाद भी ये लोग आपकी जो भी ये तीन मांगे आपने रखी ये नहीं मानते हैं तो आप क्या करेंगे?
शाम यहीं यहीं बैठे रहेंगे,
शाम तक यही भूखे अच्छा, भूखे प्यासे आप लोग बैठे तो रहेंगे, लेकिन शाम तक भी आपकी मांगे नहीं मानी जाती हैं तो आप
भूखे प्यासे।
तो हम का रूम का किराया कहाँ से भरेंगे?
लोग क्या करेंगे?
हम भूखे प्यासे बैठे रहेंगे यहाँ, और छोटे छोटे बच्चे हमारे।
हाँ तो भूखे मर जाएंगे, क्या करेंगे सर? और
आपका कदम क्या होगा अगला कि अगर ये आपकी मांगे नहीं मानते हैं तो आप करेंगे क्या?
कुछ नहीं करेंगे ना कोई हम।
हम अपना लेबर लेबर हम अपना लेबर कोर्ट में अपना दवा डालेंगे,
हाँ
कोई अनशन वगैरह भी करने की आपकी?
नहीं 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 कोई आंसर नहीं।
हम लड़ाई दंगा नहीं करेंगे, शांतिपूर्वक अपना लेबर कोर्ट में अपना दवा डालेंगे।
ये हमें अपना शांति के प्रति
तो इन लोगों ने ब्लैक पट्टी भी अपने हाथ पे बांधी हुई है, ये भी आप देख सकते हैं। पट्टी दिखा के ये बोल रहे हैं कि हम कोई भी दंगा फसाद नहीं करना चाहते, सिर्फ एक प्रोटेस्ट करना चाहते हैं, वो भी शांति से बैठ के यहाँ प्रोटेस्ट करने की इनकी मांग है। और इन लोगों ने बताया है कि जो भी ये इतने टाइम से यहाँ काम कर रहे हैं तो इनको कोई ना कोई अपॉइंटमेंट लेटर भी दिया जाए और साथ साथ इन लोगों की जितनी भी मांगे हैं, ये छोटी मोटी इनकी मांगे कि गेट इनके लिए बंद ना किया जाए, इनको इस तरीके से बहाल किया जाए कि इनको भी लगे कि ये यहाँ पे एम्प्लॉय हैं, सिर्फ इतनी सी इनकी मांग है और इतने लोग यहाँ पे खड़े हैं। सर आप बताइए, आप क्या कहना चाहते हैं?
एक हमारी सरकार दावा करते हैं रोजगार देने का, लेकिन क्या होता है कि रोजगार लोकल बच्चों को दिया ही नहीं जाता, उनको लोकल निकाल दिया जाता है या फिर उनको लिया नहीं जाता। बाहर की मैन पावर तो लोकल बच्चे कहाँ जाएंगे।
तो इन लोगों उन लोगों की एक और भी ये डिमांड है कि जो बाहर के लोग हैं उनको क्यों लिया जाता है, हमें क्यों नहीं लिया जाता। ये इनकी एक शिकायत आप समझ सकते हैं कि ये शिकायत कर रहे हैं कि इन लोगों की जो ये मांग है ये मानी नहीं जा रही है और तीन मांगे सिर्फ छोटी सी छोटी मांगे हैं इनकी कि इनको बहाल किया जाए और बहाल इस तरीके से किया जाए कि इनको दोबारा से किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। ये लोग इतने यहाँ मौजूद हैं, सारे लोग अपनी मांगे लेके यहाँ खड़े हुए हैं और इनका कहना है कि अगर ये प्रोटेस्ट भी करेंगे तो वो भी शांतिपूर्ण तरीके से करेंगे, कोई दंगा फसाद नहीं करेंगे। जी सर बताइए।
जो हमारी कमेटी गई थी वो कमेटी बात करके आ रही है, अभी ये आ गई। जो अंदर बात करने के लिए पांच मेंबर गए थे वो अभी आ गए हैं। अब ये निर्णय बताएंगे क्या हुआ क्या नहीं हुआ।
तो इन लोगों के जो प्रतिनिधि अंदर गए थे वो प्रतिनिधि मंडल इनका बाहर आ चुका है। इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या इन लोगों को बताया गया है और क्या ये अपनी मांगे रख पाएंगे। सर आप अंदर गए थे, आप हमें बताइए कि अंदर क्या बात हुई और क्या उन लोगों ने आपको एक उम्मीद बंधाई है।
साहब हमारी बात अभी हुई है, कंपनी के जो मालिक साहब हैं श्री माहेश्वरी सान जी, उनसे बात हुई है। वो कहते हैं कि हम आपकी बातों को समझते हैं, ठीक है, लेकिन कंपनी की कुछ कंडीशन होती है, उसके अनुसार हम आपको, हम कह रहे हैं सर हमारा केवल रोज़गार सुरक्षित कर दो, आप हमारा गेट बंद कर रहे हो, आए दिन दो चार गेट बंद कर रहे हो, कभी दो कभी चार, ठीक है, पुराने लड़कों का कर रहे हो पाँच पाँच साल का, हम कहाँ जाएँ सर, बेघर कर दिया उन्होंने। तो कह हमने कहा कि साहब हमारा जायज़ गेट बंद करो आप। एक तरीका होता है निकालने का कि पहले कुछ भाई तुमने ये गलती करी है, इसके बाद तुम्हें कभी मौका नहीं मिलेगा, अगली की बार गलती करोगे तो भाई साहब मैं भी कुछ नहीं कर सकता हूँ, आपका गेट बंद हो जाएगा। इस तरीके से आप निकालो। लेकिन साहब एक नाजायज़ तरीके से मैं पाँच साल से काम कर रहा हूँ, ठीक है, कंपनी ने मुझे रात को आठ बजे कॉल किया, तेरा गेट बंद हो गया। मैं नहा धो के सुबह आया, रिक्वेस्ट करूँगा साहब मेरा गेट कैसे खुल जाए, मैंने कोई गलती नहीं करी आज तक, सब भाइयों ने ऐसे वो उनके साथ हो रहा है। और कंपनी से हम यही रिक्वेस्ट करके आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम डिस्कस करते हैं, वर्बली डिस्कस करते हैं, और हम चाहते हैं साहब हमें लिखित में दे दो कि जायज़ गेट बंद करेंगे, नाजायज़ गेट बंद नहीं करेंगे। बस साहब शांति से बैठे हैं, ये हमारा देखो साहब, ठीक है, शांति से कंपनी का ये बहिष्कार कर रहे हैं साहब हमारा रोज़गार सुरक्षित करो, हम सब मजदूर हैं, ठीक है, हम यहाँ टिक के काम करना चाहते हैं, हम कंपनी को कोई नुकसान नहीं पहुँचाना चाह रहे साहब, ठीक है, हम टिक के काम करेंगे और कंपनी को टॉप लेवल तक ले जाएंगे साहब, फुल एनर्जी से काम करेंगे साहब, बस हमारा रोज़गार सुरक्षित कर दो।
शांति का प्रतीक
तो अंदर इन लोगों ने आपसे कुछ कहा कि आपका रोज़गार सुरक्षित करेंगे नहीं करेंगे, आगे क्या कार्रवाई करेंगे, अंदर कुछ बताया इन लोगों ने?
ये, ये कह रहे हैं कि डिस्कस करते हैं हम साहब,
जी अभी तो डिस्कस करेंगे, उसका अभी तक कोई डिसाइड चीज़ नहीं हो पाई है कि
डिसाइड ही नहीं हुआ।
डिसाइड नहीं है,
क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे।
हमें हमें चाहिए साहब लिखित में कि आपको जायज़ निकाले निकालेंगे, नाजायज़ कभी नहीं निकालेंगे, ये हम लिखित में मांग रहे हैं और ये देने के लिए तैयार नहीं है साहब।
अदरवाइज हम अपना धरना ऐसे कंटिन्यू रखेंगे।
जी बताइए।
सर ऊपर हमसे ये कहा गया है कि खाली हम आपको आश्वासन दे सकते हैं, लिखित में नहीं दे सकते। फिर भी हमारा एक ही एम है, ना तो हम कंपनी को कोई नुकसान पहुंचाएंगे और ना यहाँ के वर्करों या किसी भी ऑपरेटर से जिसके हमारी लाड़ धाड़ कुछ भी हो रही है। लेकिन हमारा यहाँ पे एक ही काम है कि हमें रोज़गार दिया जाए प्रॉपर तरीके से, नाजायज़ तरीके से हमारा गेट बंद ना किया जाए। और ये सिलसिला कंटिन्यू एक दिन से नहीं, कंटिन्यू पाँच छः महीने से चल रहा है, जिससे सारे वर्करों को day by day one one करके यहाँ से लेफ्ट किया जा रहा है। अब बताओ इस कंपनी में हम कैसे अपनी रेपुटेशन बनाएं जिससे हमारे और हमारे परिवार के फैमिली का ग्रोथ हो। आप बताओ साहब।
साहब हम बस यही चाहते हैं, हम कोई नुकसान नहीं कर रहे कंपनी का, हम किसी वर्कर को मना नहीं कर रहे काम करने के लिए, बस हमें इनकी आवाज़, ये कह रहे हैं कि आप हमारी आवाज़ मैनेजमेंट तक पहुंचाएं, बस हम मज़दूर भाई पाँच सात लोग हैं, ठीक है, ये केवल उनकी आवाज़ मैनेजमेंट तक पहुंचा के आए हैं साहब सात लोग।
ठीक है। और ये बहिष्कार हमारा तब तक जारी रहेगा जब तक हमारा रोज़गार सुरक्षित नहीं होता साहब। हमें ये नहीं मालूम होता कि हम यहाँ काम करने क्यों आ रहे हैं साहब। बस हम टेक्निकल बंदे हैं साहब, अंदर फर्जी डिग्री वाले इन्होंने ले रखे हैं बीस बीस हज़ार तनख्वाह में, और हम मात्र छियानवे सौ, पचानवे सौ, चौरानवे सौ, मात्र दस हज़ार दो सौ में काम कर रहे हैं साहब, ठीक है।
हम सारे यहाँ पे टेक्निकल बंदे हैं, जिसमें से भी हमारी सैलरी घटा दी गई।
उनका रिकॉर्ड चेक करवाया जाए साहब, वो फर्जी डिग्री से काम कर रहे हैं साहब। हमारी आवाज़ साहब भगवान करे आगे तक जाए, पी एम साहब तक जाए, ठीक है। ये रिक्वेस्ट करेंगे साहब आपसे।
तो प्रतिनिधि मंडल भी बाहर आ चुका है और आप लोग जैसे देख रहे हैं, इन्होंने बताया कि उन्होंने सिर्फ आश्वासन तक की बात कही है। उन लोगों ने कहा है कि हम सिर्फ आश्वासन आपको दे सकते हैं, कोई लिखित में कुछ भी नहीं दे सकते हैं। और इन लोगों की अब भी यही मांग है सिर्फ कि इनकी जो Job है वो बहाल की जाए और उस तरीके से की जाए कि आगे जाके इनको कोई भी प्रॉब्लम सामने फेस इनको ना करनी पड़े। ये इन लोगों की एक छोटी सी मांग है, लेकिन अब भी इनको सिर्फ आश्वासन के सिवाय कुछ भी नहीं मिला है। जितने भी लोग यहाँ खड़े हैं इनसे हमने बात करने की कोशिश की और इन्होंने बार बार कहा कि ये कोई दंगा फसाद नहीं चाहते, कोई और कुछ कोई चीज़ नहीं चाहते, ये आराम से बैठ के यहाँ प्रोटेस्ट करना चाहते हैं। और उसके साथ में इन्होंने काली पट्टी अपने हाथ पे विरोध के लिए बांधी हुई है कि इस पट्टी के साथ हम अपना विरोध जताना चाहते हैं, कोई नुकसान नहीं करना चाहते। इसके बावजूद भी अंदर गए प्रतिनिधि मंडल के साथ में जिस तरीके से उन्होंने बात की वो एक शोचनीय विषय है कि उन्होंने अभी तक सिर्फ एक आश्वासन दिया है और उसके बाद ये कहा है कि हम कोई लिखित में कुछ भी आपको नहीं दे सकते। मैं अपने कैमरामैन रोहित के साथ Amit Aman, state news Haryana.
Rewari शहर का एकमात्र I S O certified प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र, जहां होगा आपकी हर छोटी दुर्लभ तथा असाध्य बीमारी का इलाज, वो भी बिना किसी ऑपरेशन, बिना किसी दवा और बिना किसी इंजेक्शन के। हमारे यहाँ एक्यूप्रेशर, एक्यूपंचर, लेजर एक्यूपंचर, वमन, जल नेति, सूत्र नेति, मसाज, मड बाथ, स्टीम बाथ, योगा द्वारा migraine, cervical, slip disc, sciatica, chikungunya, मोटापे जैसी बीमारियों का स्थायी इलाज किया जाता है।
अब आपके शहर रेवाड़ी में हम लेकर आए हैं प्राकृतिक उपचार पद्धति, जो ऐसे लोगों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है जो लगातार वर्षों से एलोपैथिक दवाइयों खाकर परेशान हैं, लीवर और किडनी की समस्या से परेशान हैं, जैसे B P, sugar, migraine, disc की समस्या आदि के लिए एलोपैथी में एकमात्र उपचार ऑपरेशन और जीवन भर दवाइयों के ऊपर निर्भर है। लेकिन हमारी पद्धति में बिना किसी दवा और बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के प्राकृतिक उपचार पद्धतियों द्वारा इलाज किया जाता है। हमारे संस्थान में बी पी और शुगर के जो एलोपैथी में उम्र भर दवाइयाँ खाने के लिए बोला जाता है, उनका केवल कलर थेरेपी और मैग्नेटिक बेल्ट द्वारा स्थायी इलाज किया जाता है। हमारे सेंटर पे आई वी एफ और बांझपन की समस्या से जूझने वाली महिलाओं के लिए भी स्थायी इलाज है प्राकृतिक उपचार पद्धति द्वारा।
आयुर्वेद उपचार से भी बीमारियां ठीक की जाती है। अगर आप चिकित्सा केंद्र तक आने में असमर्थ हैं तो घर बुलाकर भी उपचार करवा सकते हैं। प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र R D S girls college के सामने, कालका रोड, रेवाड़ी। अगर आप अंग्रेजी दवाई खा खाकर थक चुके हैं तो आज ही संपर्क करें नौ आठ एक तीन सात चार तीन चार दो सात।